दोस्तों welcome to IT support Hindi और मैं आपका दोस्त जितेंद्र। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं hitachi ac के बारे में। जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ, ये मेरा hitachi का एसी है जो कि मैंने लगाया हुआ है। तो आप देख सकते हैं hitachi के एसी के बारे में मुझे काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी। जैसे जैसे गर्मी बढ़ रही है लोगों की काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही है मुझे Facebook page पे, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है। अगर आपकी कोई इंक्वायरी हो, क्वेश्चन हो तो प्लीज़ आप पूछ सकते हैं Facebook page पे आके। तो आप मेरे से बात कर सकते हैं Facebook page के ऊपर, मैसेज भेज सकते हैं, मैं आपके हर क्वेश्चन का जवाब दूंगा वहाँ पे और उसके ऊपर वीडियो जरूर बनाऊंगा। hitachi ac के ऊपर दो वीडियो बनाई है, एक वीडियो तो बेसिकली एसी के रिव्यू के ऊपर है और दूसरी वीडियो है जो कि एसी के बारे में आपको बताने के लिए है कि एसी क्या काम करता है, कैसे काम करता है और इसका क्या बेनिफिट होता है। तो पहली वीडियो तो हमारी रिमोट के ऊपर है, तो मैं पूरे फंक्शन बताऊंगा आपको इसके बारे में। चलिए फ्रेंड अपनी वीडियो को अब स्टार्ट करते हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन का घंटा जरूर दबाइएगा। फ्रेंड ये hitachi ac remote है, जैसे कि आप देख रहे होंगे। तो फ्रेंड काफ़ी लोगों को काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आती है एसी के बारे में रिमोट को चलाने में। तो पहले तो मैं बता देता हूँ, ये टेम्परेचर है जिससे आप कम बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं सीसी लिखा हुआ है, मैंने बाईस किया हुआ है, आप तेईस कर सकते हैं, चौबीस कर सकते हैं, आपकी मर्जी है। फ्रेंड ये है जब आप फैन के जो जब फैन के जो पंख होते हैं, ये वाले पंख जो मैं दिखा रहा हूँ आपको, ये वाले जो मेरे हाथ में मैं आपको दिखा रहा हूँ। अब मैं इसको ये जैसे हिल रहे हैं, आप देख रहे होंगे हल्के हल्के ये हिल रहे हैं, ऊपर नीचे हो रहे हैं। अगर आप इसे एक स्टेबल करना चाहते हैं तो आपको ये बटन दबाना है, ये एकदम ही वहीं पे स्टेबल हो जाएंगे जहाँ पे है। अगर आप इसे चाहते हैं हिलाना तो ये ऊपर नीचे होते रहते हैं जैसे कि आप क्लिक करते हैं। अब बात करते हैं ये टाइमर के बारे में। फ्रेंड एसी के टाइमर के बारे में बात करने से तो ये है टाइमर। जब आप टाइमर लगाते हैं, ये ऑफ करने का टाइमर है। जब आप लगाते हैं कि आपने एक घंटा पचास मिनट के बाद आपका जो एसी है बंद हो जाए, तो आप देखेंगे तो आपके जो एसी के नीचे एक ग्रीन सी लाइट आ जाती है, ये वाली, जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये टाइमर की है। जब आपके एसी के नीचे ये लाइट आ जाती है ऑटोमेटिकली, जब एसी ऑटोमेटिकली बंद हो जाता है। अगर आप चाहते हैं कि आप एसी ऑन करना चाहते हैं किसी टाइम पे, तो ये यहाँ पे है कि आप मतलब कि डेढ़ घंटे बाद एसी भी ऑन करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप एसी ऑन कर सकते हैं। अब फैन स्पीड, अब फैन स्पीड के ऊपर है ये फैन स्पीड, आप मीडियम रख सकते हैं, आप लो रख सकते हैं, आप हाई रख सकते हैं, वो आपकी मर्जी है आपने फैन स्पीड क्या करनी है। वैसे ही एसी की जो वॉइस है या रफ्तार हवा फे-, फेंकने की, वो एकदम भी लो हो जाएगी, बिल्कुल ही स्लो हो जाएगी। अब मैंने मीडियम कर दिया है, कूल पे है, मीडियम मेरी स्पीड है और मेरे जो एसी की हवा फेंकने की रफ्तार है वो मीडियम हो गई है और मेरा फैन बिल्कुल ही स्लो हो गया है एसी का। अब बात करते हैं फिल्टर के बारे में। देखिए फ्रेंड, फिल्टर का बटन आता है। अब फिल्टर कहाँ होते हैं एसी के? एसी के फिल्टर यहाँ पे होते हैं, जो कि मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें मैं एसी का रिव्यू दूंगा आपको, उसमें बताऊंगा। यहाँ पे एसी के फिल्टर होते हैं।
तो वो फिल्टर आप यहाँ से भी आप कर सकते हैं उन्हें। अगर आप फिल्टर के ऊपर क्लिक कर देते हैं तो जो फिल्टर है वो ऑटोमेटिक हिल के वहाँ पे हवा लगती है, वो अपने आप ही वहाँ पे झड़ जाती हैं। पर बेसिकली हमें फिल्टर को निकाल के साफ करना चाहिए। तो यहाँ पे आप कर सकते हैं, ये ऑफ करने का बटन है। अब ये है कूलिंग, आप यहाँ पे कूल कर सकते हैं, ड्राई कर सकते हैं। मैं जैसे कि मैं कूल के ऊपर क्लिक करता हूँ तो आप कूल कर सकते हैं। अगर आप ड्राई करना चाहते हैं तो आप ड्राई कर सकते हैं, ड्राई के ऊपर क्लिक कर सकते हैं, आप कूल कर सकते हैं। जैसे आप कूल ड्राई को सिलेक्ट करते हैं वैसे ही आपके जो एसी है वो वैसे ही फंक्शन करता है और वैसा ही वहाँ पे आ, आपको पता लग जाएगा कि ड्राई में कितनी हवा आ रही है और कूल में कितनी हवा नहीं आ रही है, ठंडी हवा फेंक रहा है कि नहीं फेंक रहा है एसी, वो वहाँ पे पता लगेगा। अब बात करते हैं ऑटो के बारे में। फ्रेंड, ऑटो एक ऐसा फंक्शन है जो कि बहुत ज़रूरी फंक्शन है एसी में। फ्रेंड, ऑटो में आप ऐसे करते हैं कि आप ऑटो कर देते हैं। ऑटो का मीन ये होता है कि जो एसी है वो चलता रहता है, इसका फैन, इसका कंप्रेसर भी चलता है, पर उसकी रफ्तार बिल्कुल ही स्लो हो जाती है वहाँ पे। तो ऑटो में ये होता है कि जैसे कि पहले एसी में आते थे नाइट मोड करके फंक्शन आते थे कि नाइट मोड होता है जिसमें कि आपके एसी में पूरी नाइट एक ही टेम्परेचर रहता है। जैसे कि मैंने बत्तीस टेम्परेचर सेलेक्ट कर दिया है, अब ये पूरी नाइट बत्तीस ही रहेगा। वैसे ही एसी में आते थे पहले नाइट फंक्शन, तो ये फंक्शन वही काम करता है जो नाइट फंक्शन काम करता है। बड़ा ही सिंपल रिमोट है hitachi का inverter ac का। ये डीसी inverter ac है, आप पढ़ सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है डीसी inverter ac, ये लिखा हुआ है यहाँ पे hitachi, आप पढ़ सकते हैं। तो बढ़िया एसी है, अच्छा एसी है। तो फ्रेंड, अब आपकी कोई इंक्वायरी है या क्वेश्चन है इसके ऊपर तो प्लीज़ मेरे से बात कीजिएगा। Thank you for watching this video.